दोस्तों, इस वक्त की बेहद बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, जहां पर दोस्तों 26 दिसंबर को खेला जाएगा भारत और ऑस्ट्रेलिया का दूसरा टेस्ट मुकाबला। यह होगी टीम इंडिया की ओपनिंग जोड़ी। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे यूट्यूब चैनल Cricket DekhoJi में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच दूसरा टेस्ट मुकाबला कब खेला जाएगा, कितने बजे से खेला जाएगा, कौन से टीवी चैनल पर आप इस मुकाबले को देख सकते हो, साथ ही में टीम इंडिया की ओपनिंग जोड़ी क्या होने वाली है, टीम इंडिया में कौन कौन से बड़े बदलाव हुए हैं, पूरे विस्तार से आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप भी टीम इंडिया को सपोर्ट करते हो, चाहते हो कि दूसरा टेस्ट मुकाबला टीम इंडिया जीते, तो इस वीडियो को दिल से लाइक जरूर करें। दोस्तों, आज के इस वीडियो का लाइक टारगेट मात्र 1000 लाइक का है, तो दोस्तों अभी के अभी इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और दोस्तों इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो चलिए दोस्तों, बिना वक्त गवाए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जहां पहले टेस्ट मुकाबले में भारतीय टीम को शर्मनाक हार मिली, वहीं दूसरे टेस्ट मुकाबले से पहले भारतीय टीम को दो बड़े झटके लगे हैं। जी हां दोस्तों, पहले टेस्ट मुकाबले में चोटिल हो जाने के कारण मोहम्मद शमी इस पूरी सीरीज से बाहर हो चुके हैं। वहीं कप्तान विराट कोहली सीरीज से पहले ही ऐलान कर चुके थे कि वह पहला टेस्ट मुकाबला खेलकर भारत लौट जाएंगे। भारतीय टीम के इन दो अहम खिलाड़ियों ने इस सीरीज को बीच मैदान में ही बीच में ही छोड़ दिया है। जहां एक तरफ भारतीय टीम ने पहले टेस्ट मुकाबले में शर्मनाक प्रदर्शन किया और मात्र 36 रन पर पूरी टीम ऑल आउट हुई, वहीं दूसरी तरफ टीम में दो दिग्गज खिलाड़ियों का जाना और भी ज्यादा भारी पड़ सकता है। इसके साथ साथ दूसरे टेस्ट मुकाबले के शुरू होने का समय भी बदल चुका है। जहां पहला टेस्ट मुकाबला भारतीय समय अनुसार सुबह साढ़े नौ बजे खेला गया था, वहीं अब दूसरा टेस्ट मुकाबला भारतीय अनुसार सुबह पांच बजे से खेला जाएगा। दोस्तों, मोहम्मद शमी और विराट कोहली दूसरे टेस्ट मुकाबले में ना होने से भारतीय टीम को ज्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला है। दूसरे टेस्ट मुकाबले में भारतीय टीम की ओपनिंग जोड़ी में पृथ्वी शॉ की जगह एक बहुत बड़ा बदलाव हो सकता है। वहीं विराट कोहली की जगह टीम में एक और बेहतरीन खिलाड़ी की एंट्री हो सकती है। दोस्तों, विराट कोहली की जगह दूसरा टेस्ट मुकाबले में अजिंक्य रहाणे कप्तानी करते हुए दिखेंगे। मोहम्मद शमी की जगह एक और खतरनाक पेसर गेंदबाज को डेब्यू करने का मौका मिल सकता है। वहीं भारतीय टीम में छह बड़े बदलाव हमें देखने को मिल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं दूसरे टेस्ट मुकाबले में विराट कोहली की मौजूदगी में भारत की प्लेइंग इलेवन कैसी हो सकती है और ओपनिंग जोड़ी क्या होने वाली है। तो चलिए पूरे विस्तार से जान लेते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, आप सभी से हमारा सवाल है कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच होने वाला दूसरा टेस्ट मुकाबला कौन जीतेगा। दोस्तों, आपको क्या लगता है, कमेंट बॉक्स में जाकर अभी के अभी जरूर बताएं। दोस्तों, पहले स्थान पर ओपनिंग बल्लेबाजी में पहले टेस्ट मुकाबले में पृथ्वी शॉ मौजूद थे, लेकिन दोस्तों उनकी जगह अब एक और बड़ा बदलाव टीम में देखने को मिला। जी हां दोस्तों, दूसरे मैच में ओपनिंग बल्लेबाज के रूप में केएल राहुल टीम में मौजूद होंगे। पहले टेस्ट मुकाबले में पृथ्वी शॉ को मौका दिया गया था, परंतु पृथ्वी शॉ ने बेहद खराब प्रदर्शन किया है। इसी कारण दूसरे टेस्ट मुकाबले में केएल राहुल की जगह मतलब कि केएल राहुल इनकी जगह ओपनिंग बल्लेबाजी करते हुए दिख सकते हैं। वहीं दोस्तों दूसरे स्थान पर केएल राहुल के साथ ओपनिंग बल्लेबाजी में मयंक अग्रवाल मौजूद होंगे। मयंक अग्रवाल ने टेस्ट क्रिकेट में बहुत ही कम समय में अच्छा खासा नाम कमा लिया है। पिछले कई टेस्ट सीरीज में मयंक अग्रवाल ने बेहद ही शानदार प्रदर्शन करके दिखाया है। हालांकि पहले टेस्ट मुकाबले में मयंक अग्रवाल का प्रदर्शन कुछ खास नहीं रहा था, परंतु दूसरे टेस्ट मुकाबले में इनसे अच्छी बल्लेबाजी की उम्मीद की जाएगी। वहीं दोस्तों नंबर तीन पर, यहाँ पर नंबर तीन पर टीम में चेतेश्वर पुजारा मौजूद होंगे। विराट कोहली की मौजूदगी में आप सभी को बता दें कि चेतेश्वर पुजारा उनका स्थान मतलब कि बेहतरीन तरीके से संभाल सकते हैं और पिछले मैच से भी बेहतर प्रदर्शन करके दिखा सकते हैं। चेतेश्वर पुजारा टेस्ट मुकाबले के बहुत ही ज्यादा अनुभवी खिलाड़ी के रूप में माने जाते हैं। जिस तरह से इन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पिछले सीरीज में खतरनाक प्रदर्शन करके दिखाया था, ऐसे ही प्रदर्शन की उम्मीद इनसे आने वाले सीरीज में और आने वाले मुकाबलों में की जा सकती है। वहीं नंबर चार पर पहले टेस्ट मुकाबले में कप्तान विराट कोहली कप्तानी के रूप में मौजूद थे, परंतु दूसरे टेस्ट मुकाबले में विराट कोहली टीम का साथ बीस सीरीज में छोड़कर जाने वाले हैं, जिसकी वजह से नंबर चार पर शुभमन गिल को टीम में शामिल किया जा सकता है और इसी के साथ इनका टेस्ट क्रिकेट में डेब्यू भी हमें देखने को मिल सकता है। वार्म अप मुकाबलों में शुभमन गिल ने बेहद ही गजब का प्रदर्शन दिखाया था और इसी प्रदर्शन की उम्मीद इनसे आने वाले टेस्ट मुकाबलों में की जाएगी। वहीं दोस्तों नंबर पांच पर अजिंक्य रहाणे मौजूद होंगे, जो कि कप्तान विराट कोहली के जाने के बाद कप्तानी का भार संभालते हुए दिखने वाले हैं। पहले टेस्ट मुकाबले में अजिंक्य रहाणे बल्लेबाजी के द्वारा कुछ खास योगदान नहीं दे रहे थे और दूसरे टेस्ट मुकाबले में बल्लेबाजी के साथ साथ इन्हें कप्तानी में भी अच्छा प्रदर्शन करके दिखाना होगा। अजिंक्य रहाणे टेस्ट मुकाबलों में काफी बेहतरीन प्रदर्शन करते हैं और अब इनके पास बड़ी जिम्मेदारी है कि शानदार प्रदर्शन करें और टीम को जीत दिलाए। वहीं दोस्तों नंबर छह पर भारतीय टीम में एक और बड़ा बदलाव देखने को मिल सकता है, जहां पहले टेस्ट मुकाबले में विकेट कीपर के रूप में रिद्धिमान साहा मौजूद थे, परंतु रिद्धिमान साहा का प्रदर्शन बेहद खराब रहा था, जिसके कारण दूसरे टेस्ट मुकाबले में रिद्धिमान साहा की जगह ऋषभ पंत को टीम में शामिल किए जाने की बहुत ही ज्यादा संभावना है। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेली गई पिछले टेस्ट सीरीज में ऋषभ पंत ने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की थी। दोस्तों नंबर सात पर ऑलराउंडर खिलाड़ी रविचंद्रन अश्विन मौजूद होंगे। रविचंद्रन अश्विन ने पिछले मतलब कि पहले टेस्ट मुकाबले में बेहद ही गजब की गेंदबाजी की थी। अश्विन गेंदबाजी के साथ साथ बल्लेबाजी से भरपूर योगदान देते हैं। पहले टेस्ट मुकाबले में भारतीय टीम के रविचंद्रन अश्विन सबसे सफल गेंदबाज थे और बाकी के बचे सीरीज में रविचंद्रन अश्विन ऐसे ही प्रदर्शन करेंगे, ऐसी हम उम्मीद करते हैं। वहीं इसके बाद नंबर आठ पर कुलदीप यादव मौजूद होंगे। कुलदीप यादव को टीम में हनुमा विहारी की जगह मौका मिल सकता है। टेस्ट मुकाबलों में अब तक कुलदीप यादव ने काफी अच्छा प्रदर्शन किया है। रविचंद्रन अश्विन के साथ मिलकर ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाजों को कुलदीप यादव और, और भी ज्यादा परेशान कर सकते हैं। इसी के कारण दूसरे टेस्ट मुकाबले में कुलदीप यादव को टीम में शामिल किए जाने की बहुत ही ज्यादा आशंका है। वहीं दोस्तों इसके बाद नंबर नौ पर पिछले टेस्ट मुकाबले में उमेश यादव मौजूद थे, परंतु उमेश यादव ने कुछ खास प्रदर्शन नहीं किया था, जिसकी वजह से उनकी जगह तेज गेंदबाज नवदीप सैनी को मौका मिल सकता है और इसी के साथ इन्हें डेब्यू करने का मौका भी मिल सकता है। दोस्तों नवदीप सैनी ने घरेलू मुकाबलों में बेहद ही शानदार प्रदर्शन किया है, जिसकी बदौलत इन्हें भारतीय टीम में मौका मिल सकता है। वहीं दोस्तों नंबर दस पर पिछले टेस्ट मुकाबले में मोहम्मद शमी मौजूद थे, परंतु पैट कमिंस की जानलेवा जानलेवा बाउंसर पर मोहम्मद शमी बुरी तरह से चोटिल हो गए थे और इसी के साथ शमी मौजूदा सीरीज से बाहर हो चुके हैं। इसी कारण इनकी जगह मोहम्मद सिराज को टीम में शामिल किए जाने की आशंका जताई जा रही है। इसी के साथ मोहम्मद सिराज के पांच टेस्ट मुकाबले में भारतीय टीम की तरफ से डेब्यू करने का मौका भी मिलेगा। वहीं दोस्तों नंबर ग्यारह पर भारतीय टीम में जसप्रीत बुमराह मौजूद होंगे। मौजूदा टीम में अधिक युवा खिलाड़ी हैं और जसप्रीत बुमराह एक अनुभवी खिलाड़ी और एक अनुभवी गेंदबाज के रूप में भारतीय टीम के लिए एक अच्छा विकल्प है। इसी कारण इन्हें गेंदबाजी में बेहतर प्रदर्शन करके दिखाना होगा और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दूसरे टेस्ट मुकाबले में टीम इंडिया को जिताने के लिए इनका अच्छा प्रदर्शन करना बहुत ही जरूरी होगा। टी ट्वेंटी और वनडे के बाद टेस्ट मुकाबलों में भी जसप्रीत बुमराह धमाल मचाते हुए दिख सकते हैं। दोस्तों कुछ इस तरह से यहाँ पर टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन हो सकती है और ओपनिंग बल्लेबाजी में केएल राहुल और आप सभी को मयंक अग्रवाल बेहतरीन तरीके से प्रदर्शन करते हुए नजर आ सकते हैं। दोस्तों ऐसे में आपको क्या लगता है, क्या टीम के ओपनिंग बल्लेबाजी में बदलाव करना चाहिए और कौन कौन से खिलाड़ियों को टीम में शामिल करना चाहिए? दोस्तों आप कौन से खिलाड़ी को मिस कर रहे हो कमेंट बॉक्स में जाकर अभी के अभी जरूर बताएं। साथ ही में दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या दूसरा टेस्ट मुकाबला टीम इंडिया जीत पाएगी? उसका जवाब भी कमेंट बॉक्स में जरूर दे। दोस्तों इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें और दोस्तों क्रिकेट जुड़ी हर खबर पाने के लिए अभी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और दोस्तों उसके बाद घंटे वाले बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही।